देश में दो Corona Vaccine को DCGI की मंजूरी, Covishield Covaxin को इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी।
Serum Institute of Bharat Biotech की वैक्सीन को हरी झंडी, DCGI ने Covishield और Co-Vaccine को पूरी तरह से सुरक्षित बताया।
मंजूरी मिलने के बाद अब ये वैक्सीन देश में आम लोगों को लगाई जा सकेगी। Covishield और Co-Vaccine को 2 से 8 डिग्री के तापमान में सुरक्षित रखा जा सकेगा।
Corona Vaccine की मंजूरी पर पीएम मोदी ने कहा, भारतीयों के लिए आज गर्व का दिन।
स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी मिलने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पीएम मोदी को बधाई दी है। कहा, प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में भारत दो वैक्सीन एक साथ लॉन्च करने वाला दुनिया का पहला देश बना।
भारत की वैक्सीन को लेकर दुनिया में खुशी की लहर, WHO ने भी भारत की वैक्सीन का स्वागत किया, कहा कोरोना के खिलाफ जंग और तेज होगी।
कांग्रेस नेता और सांसद शशि थरूर ने वैक्सीन पर उठाए सवाल, तीसरे चरण से पहले मंजूरी देना हो सकता है खतरनाक।
वैक्सीन को लेकर कांग्रेस नेता राशिद अली का विवादित बयान, अखिलेश यादव के बयान का समर्थन करते हुए कहा, विपक्ष को पॉलिटिकली खत्म करना चाहती है सरकार।
उत्तर प्रदेश में Corona Vaccine को लेकर के साइबर क्राइम सेल का अलर्ट, वैक्सीनेशन के नाम पर ठगों के सक्रिय होने की आशंका।
दिल्ली में कोरोना की रफ्तार पर ब्रेक, करीब 7 महीने के बाद पहली बार 500 से कम नए मामले आए सामने।
देश में बीते 24 घंटे में कोरोना के 18,000 से ज्यादा नए मामले मिले। कोरोना संक्रमण से 217 लोगों की मौत।
कड़ाके की ठंड और बारिश के बीच किसानों का आंदोलन जारी, अपनी मांगों को लेकर दिल्ली बॉर्डर पर डटे हुए हैं किसान।
किसान नेताओं और सरकार के बीच कल आठवें दौर की होगी बातचीत, 24 घंटे बाद फाइनल फैसला आने की उम्मीद।
कृषि कानून पर बातचीत से पहले किसान सरकार पर बनाना चाह रहे हैं दबाव, कई राज्यों से दिल्ली के लिए कूच किए किसानों ने।
बातचीत से पहले किसानों का अल्टीमेटम, मांगे पूरी नहीं हुई तो 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेड। रोहतक से दिल्ली के लिए 1500 से ज्यादा किसानों का ट्रैक्टर मार्च।
सरकार और किसानों के बीच वार्ता से पहले यूपी पुलिस हुई सतर्क, संवेदनशील जिलों में सीनियर अफसरों की फील्ड पर तैनाती।
औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर करने के प्रस्ताव पर शिवराज कांग्रेस आमने सामने। संजय निरुपम बोले, नाम बदलने से हो जाएगा विकास।
पीडीएम अध्यक्ष मौलाना फजलुर रहमान का पाकिस्तानी फौज को चेतावनी, कहा सियासत में दखल दिया तो डंके की चोट पर जवाब दिया जाएगा।
बंगाल के चुनावी रण में ममता खेलेंगी हिंदुत्व कार्ड। 8 और 9 जनवरी को ममता का गंगा सागर दौरा, कपिल मुनि मंदिर में करेंगी पूजा अर्चना।
बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली की हालत स्थिर, 2-3 दिन में मिल सकती है अस्पताल से छुट्टी, कल हार्ट अटैक के बाद अस्पताल में कराया गया भर्ती।
कश्मीर में आफत की बर्फबारी, बर्फ की मोटी चादर से ढका श्रीनगर और आसपास का इलाका, 3 इंच से ज्यादा बर्फबारी।
कश्मीर में हो रही बर्फबारी से जनजीवन बुरी तरह से प्रभावित, तापमान में भारी गिरावट।
कश्मीर के जवाहर टनल में करीब 10 इंच तक बर्फबारी, गुलमर्ग पहलगाम में भी भारी बर्फबारी।
मनाली में अटल टनल में सोलंग के बीच फंसे 300 सैलानियों का रेस्क्यू, भारी बर्फबारी के चलते पर्यटकों की गाड़ियां फंसी थी।
दिल्ली एनसीआर में कड़ाके की ठंड के बीच जोरदार बारिश, झमाझम हुई बारिश से बदला मौसम का मिजाज।
दिल्ली एनसीआर में हो रही बारिश से सड़कों पर जलभराव, गुरुग्राम में वाटर लॉगिंग से बड़ी परेशानी।
जम्मू कश्मीर के रामबन में भीषण आग, आग ने कई घरों को जलाकर किया खाक, लाखों का सामान जलकर स्वाहा।
गाजियाबाद में गिरा शमशान घाट का लेंटर, हादसे में 7 लोगों के मौत की आशंका।
गाजियाबाद हादसे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जताया दुख, पीड़ित परिवारों को हर मुमकिन मदद का दिया भरोसा।
लखनऊ में बेकाबू ट्रक एक मकान में घुसा, जानवरों का झुंड आ जाने से हुआ हादसा।
उत्तर प्रदेश के ललितपुर में युवती ने फांसी लगाकर खुदकुशी की, पड़ोसी महिलाओं पर प्रताड़ना का आरोप।
लखनऊ में भारी मात्रा में अवैध शराब पकड़ी गई, हरियाणा से की जा रही थी शराब की तस्करी।
रतलाम में कार ने स्कूटर सवार को सामने से टक्कर मारी, स्कूटर पर बैठी युवतियां कार की चपेट में आई, हालत गंभीर।
राजस्थान के पाली में कोहरे और धुंध की वजह से हुआ हादसा, एक के बाद एक 4 ट्रेलर आपस में भिड़े।
सीएम योगी ने गोरखपुर को करोड़ों रुपए की परियोजनाओं की सौगात दी है। कहा उत्तर प्रदेश को भयभीत करने वाले अब भयभीत होकर छोड़ रहे हैं प्रदेश।
वाराणसी में संतों ने किया काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का निरीक्षण, कहा ज्ञानवापी परिसर मंदिर प्रशासन को सौंप देना चाहिए।
उत्तर प्रदेश में सीएए एनआरसी के खिलाफ आंदोलन में हिंसा का मामला, 4000 से ज्यादा आरोपियों पर चार्जशीट दाखिल।
यूपी सरकार ने रैन बसेरों का डाटा किया ऑनलाइन, अब गूगल के जरिए भी ढूंढा जा सकेगा रैन बसेरा। प्रदेश में तैयार किए गए हैं 1027 रैन बसेरे।
बिकरू कांड में फरार आरोपी विपुल दुबे पर 50,000 का इनाम घोषित। विपुल दुबे पर पहले 25,000 का इनाम था।
जौनपुर में 7 साल के मासूम के अपहरण के बाद हत्या, 2 आरोपियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार।
ताजनगरी आगरा में मामूली विवाद पर दो पक्षों में मारपीट, मारपीट का वीडियो वायरल।
यूपी के गोंडा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, पुलिस ने 3 बदमाशों को गिरफ्तार किया।
प्रयागराज में लुटेरे और पुलिस के बीच मुठभेड़, एनकाउंटर में लुटेरे के पैर में गोली लगी, लुटेरे के पास से तमंचा, कारतूस और एक बाइक बरामद।
आगरा में जयपुर नेशनल हाईवे पर भीषण सड़क हादसा, 7 लोग गंभीर रूप से घायल, खड़े ट्रक में कार ने मारी टक्कर।
उत्तर प्रदेश के हाथरस में 1.5 साल की मासूम से रेप, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार।
यूपी के गोंडा में फर्जी टीचर गिरफ्तार, दूसरे के दस्तावेज पर गलत तरीके से कर रहा था नौकरी।
लखनऊ के सिविल अस्पताल में भर्ती 4 महीने का बच्चा कोरोना पॉजिटिव, निमोनिया का हो रहा था इलाज।
यूपी के बहराइच में 2 घरों में लगी भीषण आग, कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू।
फिरोजाबाद में सिरसागंज सब्जी मंडी में भीषण आग से 30 अस्थायी दुकानें जलकर के खाक, घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू।
वाराणसी में कृषि वैज्ञानिक के घर बम से हमला किया, मामला दर्ज कर जांच में जुटी पुलिस।
शिवराज मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ, तुलसी सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत ने मंत्री पद की शपथ ली।
मध्य प्रदेश में अब पत्थरबाजी के खिलाफ बनेगा सख्त कानून, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दिए संकेत।
मध्य प्रदेश में बंद होंगे कोविड केयर सेंटर, भोपाल को छोड़कर के प्रदेश भर के सेंटर को बंद करने का स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया आदेश।
ग्वालियर में अवैध शराब के कारोबार मामले में 2 आरोपी गिरफ्तार, आबकारी विभाग ने छापेमारी में जब्त किया करीब 4 लाख का सामान।
मध्य प्रदेश के धमतरी में मनचले को छेड़खानी करना भारी पड़ा, दो युवतियों ने आरोपी युवक की जमकर पिटाई की।
वैशाली में भारी मात्रा में शराब बरामद, पुलिस ने ट्रक से बरामद की शराब, संतरे की आड़ में हो रही थी तस्करी।
बिहार के खगड़िया में बैंक मैनेजर पर यौन शोषण का आरोप, शादी का झांसा देकर के 3 साल तक यौन शोषण।
पटना में रफ्तार का कहर, बेकाबू ट्रक ने स्कूटी सवार को रौंदा, शख्स की मौके पर ही मौत।
बिहार के सीवान में देसी कट्टे के साथ 3 आरोपी गिरफ्तार, पकड़े गए बदमाशों में एक हिस्ट्री शीटर।
खगड़िया में आपसी विवाद में शख्स की हत्या, दबंगों ने किया था बुजुर्ग पर लात घूंसे से हमला, पुलिस मामले की जांच कर रही है।
सासाराम में रफ्तार का कहर, ट्रक ने पुलिस जिप्सी को मारी टक्कर, हादसे के बाद ट्रक ड्राइवर फरार, हादसे में पुलिस वाले बाल बाल बचे।
रियायती दरों पर जमीन आवंटन के मामले में जेडीए ने सरकार को सौंपी रिपोर्ट, 139 प्रकरणों की जांच में नियमों का उल्लंघन।
जयपुर में बर्ड फ्लू की दस्तक, जलमहल पर 10 कौवे मृत पाए गए, जांच के बाद होगी बर्ड फ्लू की पुष्टि।
नागौर में इंसानियत हुई शर्मसार, महिला को डायन बताकर की मारपीट, एक दर्जन लोगों ने किया पथराव।
हनुमानगढ़ में अज्ञात वाहन की टक्कर से कार सवार एक व्यक्ति की मौत, पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपी की तलाश में जुटी।
राजस्थान के झुंझुनू में युवक का शव मिला, परिवार को हत्या की आशंका, 3 दिन घर से लापता था युवक।
राजस्थान के कोटा में दिन दहाड़े कार चोरी वारदात, सीसीटीवी में रिकॉर्ड, पुलिस चोर की तलाश में जुटी।
आम लोगों के लिए खुला पुरी का जगन्नाथ मंदिर, कोरोना नियमों का पालन करते हुए कर सकेंगे दर्शन।
हरियाणा की जेलों में बंद कैदी अब बनेंगे आरजे और रिपोर्टर, जेल के अंदर रेडियो स्टेशन खोले जाने का फैसला।
अब मिस कॉल से बुक कर सकते हैं एलपीजी सिलेंडर, पूरे देश के ग्राहकों को मिलेगी यह सुविधा।
1 फरवरी से दिल्ली एयरपोर्ट से उड़ान भरना पड़ेगा महंगा, देना होगा नया चार्ज।
खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग ने लॉन्च किया अपना ई-कॉमर्स पोर्टल, इस पर 50,000 से ज्यादा उत्पाद मिलेंगे।
15 जनवरी से दिल्ली वालों को नहीं मिलेगी वोडाफोन आइडिया की 3G service, mobile number 4G पर पोर्ट कराने की अपील।
डीजल की बिक्री दिसंबर में प्री कोविड लेवल के 97% पर पहुंची, इकोनॉमी के संकट से बाहर निकलने का संकेत।
दिसंबर महीने में देश के निर्यात में आई मामूली गिरावट, वाणिज्य मंत्रालय ने जानकारी दी।
डिजिटल बैंकिंग के लिए अच्छी पहल, आरबीआई ने देश भर में तैयार किया डिजिटल भुगतान सूचकांक।
ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में 5 भारतीय क्रिकेटर हुए आइसोलेट, रेस्टोरेंट में खाना खाते हुए वीडियो वायरल होने के बाद बीसीसीआई ने किया आइसोलेट।
बीसीसीआई ने ऑस्ट्रेलियाई मीडिया की रिपोर्ट को बताया बकवास, कहा किसी खिलाड़ी ने नहीं तोड़ा नियम।
दक्षिण अफ्रीका के तेज गेंदबाज डेल स्टेन का बड़ा फैसला, नहीं खेलेंगे आईपीएल।
भाई इब्राहिम और दोस्तों के साथ समय बिता रही सारा अली खान, सारा ने कुछ फोटोज सोशल मीडिया पर शेयर किए।
फिल्म बच्चन पांडे की शूटिंग के लिए टीम संग जैसलमेर पहुंची कृति सेनन, बाद में ज्वाइन करेंगे अक्षय कुमार।
आयुष्मान खुराना ने बेटे विराज वीर को किया बर्थडे विश, लिखा तुम में दिखती है मेरी परछाई।
समंदर किनारे मलिका का बिकनी शूट, फोटोज के साथ फैंस को न्यू ईयर विश किया।
फिनलैंड में फाइजर की वैक्सीन का साइड इफेक्ट दिखा, 2 दिन पहले ही WHO ने इसे इमरजेंसी यूज के लिए अप्रूव किया था।
उत्तरी आयरलैंड में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए लॉकडाउन जारी, लॉकडाउन के चलते सेंट्रल बेलफास्ट की सड़कें खाली दिखी।
जर्मनी में बढ़ते कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए सख्ती, 10 जनवरी के बाद भी बढ़ाया जा सकता है लॉकडाउन।
लंदन में लॉकडाउन के विरोध में सड़क पर उतरे लोग, हाइड पार्क में पुलिस ने 17 प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार किया।
ईरान में सैन्य कमांडर सोलेमानी की हत्या का बदला लेने की मांग, हत्या की पहली वर्षगांठ पर बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर उतरे।
कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए जापान में आपातकाल घोषित करने की अपील। टोक्यो समेत 3 राज्यों के गवर्नर ने सरकार से किया आग्रह।
ब्रिटेन से आने वाले पैसेंजर्स को अपने खर्च पर RT-PCR test करवाना होगा। 8 जनवरी से शुरू होंगी फ्लाइट्स।
घोड़े का बच्चा खुले मैदान में मस्ती भरे अंदाज में दौड़ लगा रहा है, लेकिन किनारे पर पहुंच करके फिसल जाता है।
स्टंट बाइकर ऊंची जगह से नीचे छलांग लगा रहा है। छलांग लगाने में तो बाइकर सफल हो गया, लेकिन देखिए उसकी बाइक का क्या हाल हुआ।
सीढ़ियों की रेलिंग पर शख्स स्केच करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो अपनी स्पीड पर काबू नहीं रख पाता है, अपने आप को चोट पहुंचा लेता है।
ये शख्स बर्फ पर डांस कर रहा है, लेकिन बर्फ पर फिसल जाता है। एक बार फिसलने के बाद वो खड़ा होता है तो बर्फ की नमी उसे फिर गिरा देती है।
तस्वीरें आप देखिए, ये शख्स नदी में सर्फिंग किस तरह से कर रहा है। सर्फिंग बोट के साथ उसने सोफे को बांध दिया है। शख्स और उसका डॉगी मजे से सोफे पर बैठ करके सर्फिंग कर रहे हैं।
शख्स अपने बच्चे के साथ तालाब किनारे एक छोटी सी गाड़ी पर सैर कर रहा है, लेकिन तभी गाड़ी अनियंत्रित होकर तालाब में गिर जाती है।
शख्स साइकिल चला रहा है। शख्स साइकिल की स्पीड पर कंट्रोल नहीं रख पाता है, गाड़ी से टकरा जाता है।
ऊंचाई से सभी को डर लगता है, लेकिन पहाड़ पर लगे एंगल पर शख्स बेखौफ चल रहा है। तस्वीरें देखकर आप उसकी हिम्मत को सलाम करेंगे।
बच्चे अपने पिता के साथ मस्ती कर रहे हैं, लेकिन बच्चे की गोल्फ स्टिक से पिता चोटिल हो गया।
बच्चा छोटी सी बाइक पर सवार है, वो उसे चलाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो बाइक की स्पीड को नहीं संभाल पाया और सामने पिलर से टकरा गया।